Hello viewers, welcome to my YouTube channel. तो आज इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ एक और नया खूबसूरत सा डिज़ाइन। और ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही इजी है, बहुत अच्छा लगता है बनने के बाद। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें डालने हैं फंदे। तो आपको जैसे फंदे डालने आते हैं वैसे डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है जैसे मैं डाल रही हूँ आप मुझे ही कॉपी करें। तो आपको जैसे फंदे डालने आ रहे हैं आप वैसे फंदे डाल सकते हैं। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने 24 फंदे लिए हैं। तो अगर आपको और बड़ा बनाना है तो 24 में 4 प्लस करके आप 28 फंदे ले सकते हैं। अगर उससे भी बड़ा बनाना है तो आप 4 फंदे और प्लस कर लीजिए। तो अगर और भी बड़ा बनाना है तो आप उसमें 4 फंदे और प्लस कर लीजिए। तो इस तरह से आप बड़े से बड़ा आप डिज़ाइन बना सकते हैं। तो देखिए मैंने फंदे डाल लिए हैं। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने 24 फंदे लिए हैं। तो फंदे डालने के बाद जो फंदे हैं वो थोड़े से टाइट हो जाते हैं, तो इसीलिए हमें जो पहली सिलाई है वो हमें ऐसे ही बुननी है ताकि फंदे थोड़े से ढीले हो जाए और जो डिज़ाइन है, जो बुनाई है वो अच्छे से हो जाए। तो इसलिए जो पहली सिलाई है वो आपको ऐसे ही बुनते हुए जाना है। इसमें कोई भी हम डिज़ाइन शुरू नहीं करेंगे, ना ही फंदे बढ़ाएंगे ना घटाएंगे। तो पूरी सिलाई ऐसे ही निकालनी है। तो देखिए व्यूअर्स, मैंने पूरी सिलाई ऐसे ही निकाल ली है। तो अब हम शुरू करते हैं अपना डिज़ाइन। तो डिज़ाइन बनाने के लिए देखिए पहले दो फंदों को हमें बुनना नहीं है, पहले दो फंदों को हमें उतारना है। तो दो फंदों को बिना बुने उतार लेंगे और बाकी फंदों को हम बुनते हुए चले जाएंगे। तो एक तरह से मैंने पहले दो फंदे बिना बुने छोड़ दिए हैं, मतलब दो फंदे छोड़ दिए हैं। तो अब हमें बारह में से चौबीस फंदे थे, चौबीस में से मैंने दो फंदे छोड़ दिए, बचे हैं मेरे पास बाईस बाईस फंदे। तो बाईस में से दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे पीछे की तरफ से। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ अभी। और आपको उल्टा उल्टा ही बुनना है, इसमें सीधा नहीं बुनना है। ये देखिए हम लागे लास्ट में, और लास्ट में भी हमें दो फंदों को छोड़ देना है। तो शुरू में भी दो फंदे छोड़ दिए थे, लास्ट में भी दो फंदों को छोड़ना है और यहीं से हमें पलट जाना है। पहला फंदा उतार लिया और उतारने के बाद बाकी फंदों को बुनना है। और अब यहाँ से भी हमें दो फंदों को छोड़ना है, यानी कि दोनों तरफ से जब हम बुनाई करते हुए आएंगे तो दो दो फंदे छोड़ते हुए चले जाएंगे। देखिए दो फंदे बिना बुने पहले थे, अब दो फंदे फिर से छोड़ देंगे, तो टोटल हो गए चार फंदे। और यहीं से पलट जाना है और यहीं से फंदों को बुनना शुरू करना है।
देखिए यहाँ से भी अब दो फंदे छोड़ देंगे। ये देखिए दो फंदे यहाँ से भी छोड़ देंगे तो चार फंदे हो गए। तो हमने दोनों तरफ से चार चार फंदों को छोड़ दिया है और यहीं से पलट जाना है। अब देखिए दो फंदे फिर से छोड़ देंगे। ये हो गए टोटल दो चार छः फंदे हमने छोड़ दिए। अब यहीं से पलट जाएंगे, पहला फंदा उतारना है और देखिए दो दो करके हमें दोनों तरफ से फंदों को छोड़ना है। तो यहाँ से छः फंदे छोड़ दिए तो छः फंदे यहाँ से छोड़ देंगे और दो दो करके दोनों तरफ से हमें फंदों को छोड़ना है। तो देखिए व्यूअर्स, मैंने दो दो करके फंदे छोड़ दिए हैं। देखिए दो, ये दो, चार, छः, आठ, दस, दो, चार, छः, आठ, दस, यानी कि दोनों तरफ मैंने दस दस फंदे जोड़े में छोड़ दिए हैं, यानी कि बीस फंदे में छोड़ चुकी हूँ। तो अब हमें ये दो फंदे और बुन लेने हैं। ये देखिए दो फंदे मैंने बुन लिए। ये देखिए, तो अब दोनों तरफ हो गए बारह बारह फंदे, टोटल थे चौबीस। तो चौबीस का हाफ होता है बारह, चौबीस को अगर आधा करेंगे तो बारह, तो दोनों तरफ हमारे पास बारह बारह फंदे हैं। देखिए काउंट कर लेते हैं, दो, ये देखिए काउंट करने के बाद मेरे दोनों तरफ आ गए हैं बारह बारह फंदे। तो अब हमें यहाँ से दूसरा कलर ऐड करना है। बारह फंदों में आपको कुछ नहीं करना, जो बारह फंदे हैं उसी में हम अपना दूसरा डिज़ाइन ऐड करेंगे। तो यहाँ से जो बारह फंदे हैं वो हम ब्लू कलर से बुन लेंगे। सारे फंदों को एक ही साथ बुनना है, सारे फंदों को ब्लू से ही बुन लेंगे। ये देखिए बारह फंदों में ब्लू कलर हमने ऐड कर लिया और बाकी के बारह फंदों में हमें कुछ नहीं करना है, वो एज it is रखने हैं। अब हम आ गए हैं सीधी तरफ। अब यहाँ पर हमें एक फंदा बढ़ाना है। देखिए फंदा कैसे बढ़ाएंगे, धागे को सिलाई के पीछे से ऐसे घुमाना है और फंदे को बढ़ा लेना। तो एक फंदा हमारा बढ़ गया। तो चौबीस फंदे थे, चौबीस में अब एक फंदा बढ़ाने के बाद हो गए टोटल पच्चीस फंदे।
और यहाँ से हम दो फंदे छोड़ देंगे। तो ब्लू कलर का जब डिज़ाइन हम बनाएंगे तो इसमें हमें एक फंदा बढ़ाना है और बैक साइड से हमें दो फंदे छोड़ते हुए जाना है। तो जैसे एक फंदा बढ़ाओगे पीछे से हम दो फंदे छोड़ देंगे। उल्टी तरफ से हमें कुछ नहीं करना है, जो फंदा जैसा है वैसे ही बुनना है, ना कोई फंदा बढ़ाना है ना कोई घटाना है। देखिए पूरी सिलाई हो गई कंप्लीट। अब हम एक फंदा फिर से बढ़ाएंगे। हम आ गए हैं सीधी तरफ और सीधी तरफ में ही आपको फंदा बढ़ाना है। अब यहाँ से एक फंदा फिर से बढ़ा लेंगे। ये देखिए एक फंदा मैंने फिर से बढ़ा लिया। और अब पीछे से फिर से दो फंदों को हमें छोड़ना है। ये देखिए दो फंदों को हम फिर से छोड़ देंगे और यहीं से पलट जाएंगे। पहला फंदा उतार लिया, बाकी फंदों को ऐसे ही बुनते हुए जाना है। सो व्यूअर्स, दो फंदे बढ़ चुके हैं हमारे और दो का डबल होता है फोर और पीछे से हमने चार फंदे छोड़ दिए हैं। उल्टी तरफ से सारे फंदों को ऐसे ही बुनना है। ये देखिए दो और चार, ये चार फंदे हमने छोड़ दिए। अब एक फंदा हम फिर से बढ़ाएंगे। तीन फंदे हमारे बढ़ चुके हैं, ये तीन फंदे हमारे बढ़ चुके हैं। और पीछे से अब हम थ्री का डबल होता है सिक्स और पीछे से हम छः फंदे छोड़ देंगे। ये देखिए दो चार छः, छः फंदे हमें छोड़ने हैं और यहीं से पलट जाना है। पहला फंदा उतार लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, यहाँ से हमारे फंदे बढ़ते हुए जा रहे हैं और पीछे से हम फंदे छोड़ते हुए जा रहे हैं। तो दो चार छः फंदे छोड़ दिए। तो इसी तरह से आपको बारह फंदे छोड़ने हैं और ये तीन फंदे हमारे बढ़े हुए थे। तो ये देखिए व्यूअर्स, मैंने यहाँ से बारह फंदे छोड़ दिए हैं और हमारे छः फंदे बढ़ गए। देखिए दो चार छः आठ दस बारह, यहाँ तक मैंने छोड़ दिए। और ये हमारे दो चार छः, ये हमारे फंदे बढ़े हुए फंदे जो हमने बढ़ाए थे। तो आधी पत्ती हमारी बनके तैयार हो गई। आधी में हमें क्या करना है, जैसे हमने फंदे बढ़ाए थे वैसे ही हमें घटाना है। दो फंदों को एक साथ बुन लेंगे। दो फंदों को एक साथ बुनने से एक फंदा हमारा घट जाएगा। अब रह गए हमारे पास पांच फंदे। ये देखिए दो तीन चार और ये पाँच जो हमारे बढ़े हुए फंदे हैं, ये पाँच फंदे रह गए, एक फंदा हमने घटा लिया। अब ये दो फंदे हम उठा लेंगे, जो हमने बारह फंदे छोड़े थे दो दो करके, उसमें से दो फंदे हम उठा लेंगे। ये देखिए, अब यहीं से सिलाई को पलट लेना है। पहला फंदा उतार लेंगे और बाकी फंदों को ऐसे ही बुनते हुए जाना है। ये देखिए हमारा जो डिज़ाइन है वो बनना शुरू हो गया। अब एक फंदा फिर से घटाएंगे, एक फंदा फिर से घटा लिया, तो अब रह गए हैं चार फंदे। ये दो, तीन, चार, ये हमारे बढ़े हुए फंदे हैं। ये देखिए दो फंदे हमने उठाए थे और अब दो फंदे हम फिर से उठा लेंगे। देखिए बीच में गैप ना आए, उसको फिल करने के लिए हमें बीच में से एक फंदा उठाना है यहाँ से, ताकि कोई जाली ना पड़े। तो यहाँ से कोई भी एक फंदा आप उठा लीजिए। ये देखिए मैंने जैसे फंदा उठा लिया है और इस फंदे को और जो दूसरा फंदा है, इन दोनों को हमें एक साथ बुन देना है। ये देखिए एक साथ बुन दिया और दूसरा फंदा भी हम साथ में बुन लेंगे। दो फंदे हमने फिर से उठा लिए। ये देखिए कोई भी गैप नहीं आया, कोई भी जाली नहीं बनी और यहीं से सिलाई को पलट लेना है। ये देखिए तो व्यूअर्स यहाँ से हम फंदों को घटा, ये हमने बढ़ाए थे फंदे, अब हमें फंदों को घटाना है। तो दो फंदे मैंने घटा लिए, तो जैसे दो घटाए हैं वैसे ही बाकी फंदों को घटाना है। दो दो करके यहाँ से हम फंदे उठाते हुए चले जाएंगे। तो चलिए मैं कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर उसके बाद आपको दिखाती हूँ कि इसका जो लुक है वो कैसा आएगा। तो यहाँ तक मैं उठा लेती हूँ फंदे। सो व्यूअर्स ये देखिए मैंने फंदों को उठा लिया है दो दो करके और छः फंदे मैंने बढ़ाए थे, छः के छः फंदे मैंने घटा दिए। और अब मेरे पास दोबारा से हैं वापस से बारह फंदे और अब हम अब हम हैं बैक साइड, पीछे की तरफ है। अब यहाँ से हमें ऑरेंज कलर ही ऐड करना है। ब्लू कलर के धागे का जो डिज़ाइन है वो यहीं तक कंप्लीट हो चुका है। अब हमें वापस से ऑरेंज कलर हम इसमें ऐड कर देंगे। तो हमने ये डिज़ाइन चौबीस फंदों से शुरू किया था और अब हमारे पास दोबारा से चौबीस फंदे ही हैं। तो जितने फंदों से हमने डिज़ाइन शुरू किया था उतने ही हैं हमारे पास।
बारह फंदों में हमने कोई डिज़ाइन नहीं बनाया था और जो बारह फंदों में ही हमने ब्लू का डिज़ाइन बनाया है, ये देखिए इस तरह से। सो व्यूअर्स, अब इस सिलाई पे भी हम कुछ नहीं करेंगे, पूरी सिलाई हम ऐसे निकालें तो पहला फंदा उतार लेते हैं, फंदे को करेंगे आगे और बाकी फंदों को भी इसी तरह से बुनते हुए जाना है। ये देखिए यहाँ पे गैप आ गया है, तो इस गैप को हम कैसे फिल करेंगे, मैंने आपसे पहले भी बताया था कि हम बीच में से एक फंदा उठा लेंगे और ये दो फंदों को एक साथ बुन देंगे। तो यहाँ पर जो गैप है वो फिल हो जाएगा और दूसरे फंदे को भी बुन लेंगे इसी तरह से। ये देखिए यहाँ पर कोई गैप नहीं आया है। अच्छे से हमारा जो डिज़ाइन है, दो धागों से जो डिज़ाइन हम बना रहे हैं अच्छे से अटैच हो चुका है और बाकी फंदों को भी हम ऐसे ही बुन लेंगे। ये देखिए अब हमारे पास फिर से आ गया ऑरेंज कलर। सो व्यूअर्स, जैसे हमने ये पत्ती का डिज़ाइन बनाया था, ऑरेंज कलर के पत्ते का डिज़ाइन बनाया था, हम अब हम वैसे ही इस पत्ते का डिज़ाइन भी हम बनाएंगे और इसी तरह से जो हमारा डिज़ाइन है कंप्लीट होता हुआ चला जाएगा। और ये आप इसे किसी भी तरह से यूज़ कर सकते हैं, एज अ doormat यूज़ करें, thalposh यूज़ करें, तो जैसे मर्ज़ी बनाएं। तो मैं थोड़ा सा डिज़ाइन कंप्लीट करने के बाद आपको दिखा रही हूँ कि इसका जो लुक है वो इस तरह से आएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। अगर कोई आपके पास क्वेरी है, कोई भी कमेंट बॉक्स में आप मुझसे शेयर कर सकते हैं अगर आपको कुछ भी पूछना है। So thank you for watching my video.